विधान सभा चुनाओं की हल्चल को तेज करने के लिए मुख मंत्री जन आशिवाद रैली की शुरुआत करने जा रहे हैं जिसकी शुरुआत 18 गस से कालका से शुरू होगी और 90 की 90 विधान सभाओं में जाकर जनता से वोट रुपी आशिवाद लेंगे इसी संदर्ब में जन आशिवाद रत यात्रा 18 तरीक को यम्ना नगर की तीन विधान सभाँ में पहुचेगी और आईटेए के सामने सबजी मंटी में मुख मंत्री एक विशाल जन सभाँ को संबोधित करेंगे इस कारेकर में सांसत्वा भाजबा के कई दिग्जिस नेता भी शामिल रहेंगे यह जानकारी यम्ना नगर विधाय गंशाम दास अरोडा ने पत्र कारवारता कर दी माननी मुख मंत्री जी 18 अगस्त को कालका से जन आशीरवाद यातरा शुरू करने जा रहे हैं उस दिन वो छे विधान सभाओं में जाएंगे कालका, पंचकुला, नरैंगर, सढधोरा, जगादरी और यम्ना नगर इस में से तीन विधान सभा ख्षित्र यम्ना नगर जिले में आते हैं, तीन बजे के आसपास पहाड़ी पुर नक्खे पे हम उस जन आशीरवाद यातरा को रिसीव करेंगे और उसके पश्चात तीनों विधान सभाओं में संगठन ने जो योईना बनाई है, वो रथ के माद्यम से लोगों से आशीरवाद लेने के लिए, अपनी बात बताने के लिए, परदेश सिरकार की क्या उपलबदीया हैं, और आगे हमारा पांच साल का क्या रुड मैप रह रहे हैं, लगवग सात बजे यमना नगर हम उनको तेजली मोट पर रिसीव करेंगे, इन बिट्वीन जगाधरी भी वो आएंगे और जगाधरी का भी जो रोड में बना हुआ है, उस पर कुछ चिनित सुस्थान हैं, चच्छरोली है, खिदराबाद है, बुडिया गेट है रास्ते में भी, लेदी पंजेटों में भी, वहाँ भी लोग उनका अभिननन करेंगे, और एक बहुत ही उत्सा का महोल, अच्छा बाता वर्ण, लोग मुक्यमंत्री जी को देखना चाहते हैं, मुक्यमंत्री जनता से आशीरवाद लेने के लिए आ रहे हैं, और जनता उन को आशीरवाद देने के लिए तत्पर है, तयार है, उत्सुक है, इसलिए सारा मार्ग, जहांते भी वो रत्यात्रा निकलने वाली है, निश्चित उप से लोगों का भरपूर समर्शन सहयोग और आशीरवाद उसमें मिलने वाला है, साथ बजे के आध बात तेजली मोर पर एंटर होगी, और समापन आईटी आई के सामने सब्जी बंडी के गराउंड में रात्री आठ बजे जन सबा के माधम से होगा, निश्चित रूपते इस लोगसबा क्षेतर के सांसब, इस सारे क्षेतर में जितने विधायक हैं वो, और कुछ परदेश के मंतरी इस रत्यात जितने विधायक हैं, निश्चित रूपते इस सामने सी अजनी के बाता काया हैं। झाल